बड़ी जानकारी, डींग मंडी पहुंचे सिरसा विधायक एवं H L P supremo Gopal Kanda. Ding Mandi की गौशाला से ग्रामीण जनसंपर्क अभियान की शुरुआत की गई है। जनसंपर्क अभियान के तहत मंडी में जनसभा को संबोधित भी किया गया। विधायक गोपाल कांडा ने रखी सत्य शिव शनि धाम के निर्माण कार्य की उन्होंने नींव रखी है। सरकार बनने पर डींग को उप तहसील बनाने की भी उन्होंने बात कही है। सरकार बनते ही डींग उप तहसील बनेगा, ये भी गोपाल कांडा कहते हुए नजर आए हैं। बाबा सरसाईनाथ जी के नाम पर मेडिकल कॉलेज भी बनेगा, ये भी गोपाल कांडा कहते हुए नजर आए हैं। साथ ही हर संकट में कांडा परिवार सिरसा के जन जन के साथ रहा है और रहेगा। विकास और सेवा कार्य को समर्पित हूं और रहूंगा। सिरसा विधायक और H L P supremo Gopal Kanda ये कहते हुए नजर आए हैं।
सिरसा के विधायक और हरियाणा लोकहित पार्टी के अध्यक्ष गोपाल कांडा ने आज ग्रामीण क्षेत्रों के अपने जनसंपर्क अभियान का आगाज किया है। डिंग की गौशाला से उन्होंने जनसंपर्क अभियान की शुरुआत की और वे डिंग मंडी में अपने पुराने सभी कार्यकर्ताओं से मिले हैं, रूबरू हुए हैं और साथ साथ उन्हें संबोधित भी किया है। इनसे जानते हैं कि आगे किस प्रकार से उनका संपर्क अभियान रहने वाला है। गोपाल जी, आज से ग्रामीण जनसंपर्क अभियान की शुरुआत हो गई।
ग्रामीण का तो मैंने कल पहले ही कर दिया था अभियान तो शुरुआत, पर आज डिंग में इलेक्शन की पहली पहली इलेक्शन के लिए बात रखने अपनी और आशीर्वाद लेने आया हूँ। आप देख रहे हो कैसे लोगों का प्यार और आशीर्वाद है। जहाँ से मैं शुरुआत करता हूँ गौशाला से, वहीं आशीर्वाद लेके गौ माता का और शुरुआत की है डिंग में, और बहुत जोश है और सभी के बहुत काम हुए हैं। जो काम रह गए इनको पता है कि हमारा भाई जिसने बोल दिया वो करेगा और मुझे करवा के देने हैं सारे पूरे, और इनका हमेशा मेरे साथ आशीर्वाद रहा है।
कांग्रेस की सूची बड़ी आ, सोच विचार करके निकाली, फिर इकतीस आई, फिर एक और निकाल दिया बाद में, इसको आप किस रूप में देखते हैं?
देखो, सब पार्टियां अपनी अपनी सूचियां निकालेंगी, सब अपना इलेक्शन लड़ेंगे, सबका फर्ज है। और हमने तो कांग्रेस के सामने ही शुरुआत करी थी दो हज़ार नौ में। लक्ष्मण दास जी अरोड़ा, उनसे बड़ा कोई नेता नहीं है मुझे लगता है, तो हमने तो उनके सामने ही शुरुआत की थी। हमारा तो पहला इलेक्शन था दो हज़ार नौ में, तो भी हम बहुत अच्छे मार्जिन से जीते। ये सब पार्टी कोई भी हो, जब लोगों का आशीर्वाद आपके साथ है तो जीत बहुत बड़ी होती है। मुझे इतना पता है कि बहुत बड़ी जीत होगी।